कहानी की शुरुआत में एक कार्टून कैरेक्टर ओ यंगशिम को देखते हैं जो अपने फ्रेंड्स के साथ साइकिलिंग कर रही है और बहुत ही स्पीड से साइकिल चलाती है और मोटिवेशन नज़र आ रही होती है। इसके बाद हम रियल लाइफ यंगशिम से मिलते हैं जो सिंगल और अपने थर्टीज़ में है और एक टीवी वैरायटी शो की प्रोड्यूसर है। वे बस अपने टीवी शो से लोगों को हंसाना चाहती है, लेकिन लो पॉपुलैरिटी की वजह से उसका शो हमेशा ही कैंसिल हो जाता है और उसका करियर भी इतना अच्छा नहीं चल रहा होता है और कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सीज होते ही रहते हैं। आज हम यंगशिम को देखते हैं जो एक सेलिब्रिटी आइडल हान यो हान के पीछे पड़ी हुई है और उसे अपने शो में पार्ट लेने के लिए मना रही होती है, लेकिन वह यंगशिम को बार बार मना कर रहा होता है। लेकिन यंगशिम भी कहाँ हार मानने वाली थी। वह उसे रेस के लिए चैलेंज करती है और कहती है कि अगर वह हार गया तो वह उसके शो में पार्टिसिपेट करेगा। वह बहुत ही तेज़ी से साइकिल चलाने लगती है और अचानक से पेडेस्ट्रियल से टकराकर गिर जाती है। ये देखकर सेलिब्रिटी भागकर यंगशिम के पास जाता है, लेकिन वह ओके साइन दिखा के कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है और वह यंगशिम के क्रेजीनेस और डिटर्मिनेशन को देख के बहुत ही खुश हो जाता है और शो पे आने के लिए भी तैयार हो जाता है। इसी बीच हम वेंग क्योन ताए नामक आदमी से मिलते हैं जो अपने प्लेन में ट्रैवल कर रहा है और वह एक फॉर्चून कुकी ओपन करता है और देखता है कि उसमें लिखा हुआ है one means one not two, और ये देख के उस कुकी को जल्दी से फेंक देता है और शौक होकर चिल्लाता है। जल्द ही यंगशिम अपने जॉब डेस्टिनेशन में पहुंचकर अपने प्रोडक्शन के चीफ से मिलती है और वहां जाकर उसको पता चलता है कि यंगशिम का डिटेक्टिव शो कैंसिल हो गया है और वह ये सुन के चीफ को शो कैंसिल करने से मना करती है। यहाँ देखकर साफ पता चल रहा था कि यंगशिम का अपने चीफ से बहुत ही फ्रेंडली रिलेशन है। वे दोनों बात कर ही रहे होते हैं कि एक शो प्रोड्यूसर हेजिन आकर उन्हें इंटरप्ट करती है क्योंकि उसे अपने न्यू शो के लिए चीफ का सिग्नेचर चाहिए था और ये देखकर यंगशिम उसे जेलसी भरी निगाहों से देखती है क्योंकि हेजिन एक न्यू एम्प्लॉय थी और उसे इतना अच्छा शो मिल गया था और बेचारी यंगशिम इतने सालों से मेहनत कर रही थी लेकिन उसका एक भी शो बिल्कुल भी सही से नहीं चल रहा था और ऊपर से इतने सारे कंट्रोवर्सीज। यंगशिम चीफ से अपने शो से रिलेटेड कंप्लेन कर ही रही होती है कि उसकी नज़र एक अनअसाइंड फाइल पे पड़ती है जो डेटिंग शो से रिलेटेड था और वह जल्दी उस फाइल को उठा लेती है और कहती है कि वह इस शो को प्रोड्यूस करेगी। इधर चीफ उसे रोकता रह जाता है लेकिन वह फाइल लेकर ऑफिस से बाहर चली जाती है और इसके बाद अपने एक जूनियर कलीग चायदंग से मिलती है और वह डेटिंग शो को प्रोड्यूस करने में जो चैलेंजेस आएंगे उसके बारे में डिस्कस करती है। चायदंग यंगशिम को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, उसकी बहुत ज़्यादा केयर करता है। यंगशिम को पता था कि ये शो प्रोड्यूस करना इतना ईजी नहीं रहेगा, लेकिन वह जल्द ही अपने माइंड को चेंज करती है और कहती है कि वह कास्टिंग क्वीन है और उसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है और वह कर सकती है। कुछ देर बाद वह एक प्लेस पे बैठ के अपने कॉन्टैक्ट्स को देख रही होती है ताकि अपने न्यू शो में कास्ट करने के लिए उसे कोई मिल सके। जीहुन वहीं अपोजिट साइड बैठी हुई थी और दूसरी लड़की बताती है कि Youngshim new dating show produce कर रही है और दोनों उसके बारे में गॉसिप करने लगते हैं और कहते हैं कि यंगशिम में बिल्कुल भी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है और ये सारी बातें यंगशिम सुन रही होती है और अचानक से उन दोनों के सामने आ जाती है जिससे वो दोनों घबरा जाती हैं और वह जीवन से कहती है कि वो इस बार अपना बेस्ट देगी और उसे भी अपना बेस्ट देना चाहिए और ये कह के वो वहाँ से चली जाती है।
अब हम यंगशिम को उसके घर पर देखते हैं जहां वह अपने फादर, दो सिस्टर्स, ब्रदर इन लॉ और नीस के साथ रहती है। डिनर पर सब बात कर रहे होते हैं कि यंगशिम तीस साल की हो गई है और अभी तक उसका बीएफ नहीं है। इस चीज़ का ब्लेम वे अपने फादर पे लगाती है क्योंकि उसके फादर ने एक पॉपुलर फनी कार्टून बनाया था ओ यंगशिम नाम से, और उस वजह से सभी उसे एक चाइल्ड की तरह देखते हैं और जो भी उससे मिलते हैं सब वे थीम सॉन्ग गाने लगते हैं जो उसके लिए बहुत ही एम्बेरसिंग होता है। ये सुन के यंगशिम के फादर सैड होकर अपने रूम में चले जाते हैं और वे उस वक्त को याद करते हैं जब उन्होंने कार्टून कैरेक्टर बनाया था। उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या बनाए। जब भी वो यंगशिम को प्रे करते हुए सुनते हैं जहाँ वे बोल रही थी कि कल उसका एग्ज़ाम है और जो उसने पढ़ा है वही एग्ज़ाम में आए ताकि वो टेस्ट में अच्छा स्कोर कर सके। यहीं से वे यंगशिम को इंस्पिरेशन लेके कार्टून क्रिएट करते हैं। वे उससे रिलेटेड बहुत सारी स्टोरीज क्रिएट करते हैं और फालतू में उस स्टोरी में यंगशिम को बहुत ही बढ़ा चढ़ा कर दिखाते हैं। और जब यंगशिम को कार्टून के बारे में पता चलता है तो वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है क्योंकि उसके फादर ने उस कार्टून में उसे बहुत ज़्यादा फनी दिखाया था, लेकिन वह कार्टून बहुत ही हिट होता है और सब उसे पहचानने लगते हैं कि वो कार्टून कैरेक्टर यंगशिम ही है और उसे बहुत ही एम्बेरसिंग फील होता है। बैक टू द प्रेजेंट उसकी फैमिली सजेस्ट करती है कि वह किसी आदमी से मिले। बेसिकली उसे ब्लाइंड डेट पे जाने के लिए बोल रहे होते हैं। जब भी उसकी छोटी बहन सुनसिम चायदोन की जिक्र करती है कि उसे यंगशिम से प्यार है, लेकिन यंगशिम कहती है कि उसे किसी की भी ज़रूरत नहीं है। जब भी उसका ब्रदर इन लॉ उसेंग वेंग क्योन ताई की बात बीच में लाता है और ये सुन के यंगशिम अपसेट होकर वहाँ से बाहर चली जाती है और अपने चाइल्डहुड को याद करने लगती है। क्योंग ताई बोलता है कि वह उसको लाइक करता है, लेकिन वह उसको हमेशा रिफ्यूज़ कर दिया करती है, ये कह के कि उसकी हाइट बहुत छोटी है और वह अच्छा भी नहीं दिखता है क्योंकि वो ग्लासेस लगा के रहता है, और उसे कहती है कि वह सही से ट्री पे क्लाइंब भी नहीं कर सकता है। और ये सुनकर क्योंग ताई अपना लव प्रूफ करने के लिए क्लाइंब करने लगता है, लेकिन बेचारा नीचे गिर जाता है और रोने लगता है और ये देख के यंगशिम वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट डे क्योंग ताई उसे हेडफोन गिफ्ट करता है और यंगशिम उसे पार्क में मिलने के लिए एग्री हो जाती है। वे पार्क में एक बड़े से टेडी बियर को लेकर आती है जिसे उसने क्योंग ताई की तरह ग्लासेस पहना रखा था और ये साफ इंडिकेशन था कि वह भी उसको लाइक करती है। यंगशिम बहुत टाइम तक वेट करती है लेकिन क्योंग ताई उसे मिलने के लिए नहीं आता है और उसे पता चलता है कि क्योंग ताई अचानक से अमेरिका चला गया है और वे अब नहीं आने वाला है। ये सुनकर उसको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और वो बहुत ही ज़्यादा हर्ट होती है कि वह उसे बिना इन्फॉर्म किए चला गया। बैक टू द प्रेजेंट यंगशिम के फादर आते हैं और वे अपने न्यू डेटिंग शो के बारे में बताती है और वे उन्हें प्रॉमिस करती है कि अब वे एक बेटर यंगशिम बनकर दिखाएगी ताकि वो फिर से अपने कार्टून को स्टार्ट करें। ऑफिस में यंगशिम अपने टीम को कास्ट का लिस्ट दिखाती है, लेकिन अभी भी एक स्लॉट मिसिंग था और सब एक अट्रैक्टिव सीईओ जो किंग्स वैली ऑर्गेनाइजेशन का था उसे हायर करना चाहते थे क्योंकि वह इस स्लॉट में परफेक्ट फिट बैठ रहा था। वे काफ़ी पॉपुलर था और उसे हायर करना बहुत ही चैलेंजिंग था, इसीलिए यंगशिम की टीम उसे मना करते हैं। लेकिन यंगशिम कहती है कि वो किसी भी हालत में उसे कास्ट करके मानेगी। यंगशिम को याद आता है कि उसकी बहन उसी किंग वैली स्टार्टअप में काम करती है, इसीलिए वह उसे मिलने के लिए जाती है और उससे उसके सीईओ के बारे में क्वेश्चन करने लगती है जिसका नाम मार्क था।
उसकी बहन बताती है कि उसके पास सीईओ से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जब यंगशिम कहती है कि वह उसके सारे क्रेडिट बिल को पे कर देगी तो वह खुश होकर सीईओ का सारा इन्फॉर्मेशन दे देती है। शाम को यंगशिम चायदंग के साथ बाहर आई हुई थी खाना खाने के लिए। चायदंग उसे बताने की कोशिश कर रहा होता है कि सबको पता है कि वह उससे प्यार करता है, लेकिन उसे ही नज़र नहीं आता है। वह अपनी प्रॉब्लम बता ही रहा होता है, लेकिन यंगशिम को लगता है कि वह खाने के बारे में बात कर रहा है, तो वह कहती है कि वह कंपनसेट कर देगी। दोनों ने ही बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर ली होती है और चायदंग अपने फीलिंग्स को कन्फेस करने जा ही रहा होता है कि यंगशिम को रिप्लाई मिलता है कि मार्क शो पे आने के लिए मान गया है और वो एक्साइटेड होकर रेस्टोरेंट से चली जाती है और बेचारे चायदंग को बिल पे करना पड़ता है। उसकी फ्रेंड वॉल्सुक जो यूट्यूबर थी वह उसे इन्फॉर्म करती है कि वह भी शो में पार्टिसिपेट करेगी। यंगशिम की छोटी बहन उसे वार्न करती है कि वो केयरफुल रहे क्योंकि उसकी फ्रेंड एक बैकस्टेबर है और उसे कभी भी धोखा दे सकती है। दो वीक बाद Youngshim and team shooting start करते हैं और मार्क को देखकर यंगशिम शॉक्ड हो जाती है क्योंकि मार्क उसका चाइल्डहुड फ्रेंड क्योंगताई ही था जो उसे मिले बिना अमेरिका चला गया था। नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि आखिरकार यंगशिम का रिएक्शन क्या होगा जब वो बीस साल बाद अपने चाइल्डहुड फ्रेंड से मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका नेक्स्ट पार्ट प्रोवाइड करूं so please let me know in the comment section. And जब तक के लिए bye bye and take care. And अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर देना guys. Thank you for the watching.